समान जोडो, जाती छोडो, समान जोडो, जाती छोडो, समान जोडो, बहुत धम्म की क्या पहचान, मानो मानो मेश समान, हमारा नारा, संदा मेत्री भाई चारा, जे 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 भी, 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 गौतम जी के आवास पर और आज की सबसे बड़ी खबर जो की टीवी मीडिया आपको एक ट्विस्ट करके दिखाएगा वो ये है कि दिल्ली के सोशल जस्टिन मंतरी राजी दिरपाल गौतम जी ने दिल्ली सरकार से स्तीफा दे दिया है हाला कि MLA वो अभी भी है पार्टी मे अभी भी मौजूद है सर क्या वज़ा रही क्या जिस तरीके की छिछली राजनीती बीजेपी सुक्त कर रही थी वीजेदेश्मी के बाद से तो क्या क्या वो क्या वो एक बड़ा कारण रहा आपके जो है स्तीफी के लिए अगर मूर्ती चूली तो उस पर हत्या हो रही है और कहीं हमारी बेहन बेटियों की हत्या करके और उनको फांसी पर लटका के हत्या की जा रही है जिस निर्ममता से हमारे बेहन बेटियों की इज़त से खिलवार किया जा रहा है हमारे भाईयों का कतल किया जा रहा है उसके अपर मैं देखता हूं कि माननिय परदान मंतरी जी कुछ नहीं बोलते हमारे देश के ग्रह मंतरी कुछ नहीं बोलते किसी भी पार्टी के बड़े नेता कुछ नहीं बोलते तो मन बहुत दुखी है रोज आए दिन एक कही न कहीं से इस तरही घटना आती है दिल दुखता है मैं सोचता पर मंतरी रहके क्या करूँ अगर अपने समाज के हकर दिखारे के लड़ाई को भी ना लड़ू और उपर से फिर जो असोग विजय दस्मी पर मिशन जैभीम और दिपुतिश सोसाइटी ओफ इंडिया द्वारा जो दिखसा का आयुजन किया धम दिखसा दिवस के अफसर पर असोग विजय दस्मी पर उसमें हजारों लोग दस हजार से ज़्यादा लोग उसमें इखटे हुए और पूरे देश में असोग विजय दस्मी पर हजारों जगा पर करोडों लोग हर साल बहुत दिखसा के आयुजन में उन 22 परतिग्याओं को दोराते जिनको डॉक्टर बाबा सभ अंबेटकर जी ने समास को दिया था और दूसरी बात कि वही परतिग्याओं भारत सरकार का मंतरा ले वो भी उनको उन्होंने वोलियूम 17 के अंदर डॉक्टर अंबेटकर राइट एंड इस्पीचिस के अंदर छापा है उन उन परतिग्याओं पर इतना बाबाल मचा दिया बीजेपी ने मैं एक व्यक्तिगत उसमें अपने एक बाबा साहब का सिपाई होने के नाते उस आयुजन में गया था और वहां 22 परतिग्याओं जो बाबा साहब ने दिलवाई थी वही परतिग्याओं दिलवाई है उसके खेलाब बीजेपी ने इतना सडियंदर किया जबकि इसका कोई मेरी पार्टी से कोई लेना देना नहीं था लेकिन वो लोग आमाद्मी पार्टी को और अरविन केज़रीवाल को जिन्हों ने मुझे इतना सम्मान और सहे उख दिया उनके उपर हमला रहे हैं बाबा साहीब को एक हम लाहिए nursing से से इतनी नव्रत क्यों हैं ? इन लोगों हमारे अनसुच जाती जन जाती पिछढ़े बरके लुगों से इतनी नफरत प्रत क्यों है ? आधरर बाबा साहिब ने इनका बिगारडा क्या है ? तो ये बाइश प्रतिक ग्या है तो 1956 से 14 अक्टूबर लगातार चली आ रही है आज तक किसी ने बोला खुद 12 सरकार चाप रही है वोलिम 17 के अंदर तो ये इस तरह का जो आरोप लगा कर जो ये घिनोनी हरकत राजनेती बीजेपी कर रही है इससे हमारे समाज के लोग भी दुखी है और हमारी पार्टी के मेरे नेता के ओपर भी इस तरह के हमले कर रहे है तो मैं इस वेधा में कि मेरे समाज पर जो जुन जाती हो रही है उस तो यह लोग बोलते नहीं है और उपर से मुझे मेरे परिवार को मित्रो को फोन पे दह में नहीं दरता हूं दह रहा है मैं नहीं डरता हूं मैं मरने से नहीं डरता है अपने ये अकलेकार के नच्वाराइ कोममा GO Det connection की Source प्रतिग्याएं डॉक्टर बावा साइब ने दिलाई थी वो जो हमने ली थी उसी के उपर उसी के उपर वो लोग इतना बावाल मचा रहे हैं और जब कि खुदी बारत सरकार उनको छाप भी रही है अपनी किताब में और दिक्सा भूमी में इतना बड़ा सिलालेग पर छप तो पार्टी की तरफ से किस तरह का रिस्पॉंस था कि जब विजय जश्मी के बाद जिस तरीके की बाते ट्विटर पर आई पार्टी मेरे साथ कोई दिक्कत नहीं है चुकि मैंने कोई गलत काम नहीं किया है अफिशल बयान दो आया नहीं से नहीं देखिया ऐसा है जो इस्तीफा दिया गया था बहुजल समाज के इस नेता के द्वारा वो थे बाबा साहिब अमेटकर जिन्होंने कानून मंत्री देश के कानून मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था और दूसरे राजिंतरपाल गौत्व है जिन्होंने दिल्ली सरकार के सोशल जस्टर नहीं आया है, officially आमान्दी पार्टी ने इस पर कोई ना तो समर्थन जटाया है, ना ही ब्रोज जटाया, अभी तक जो है, स्तीफा एक्सेप्ट नहीं किया गाया है, हाला कि राजिन रिपाल गौतम जी ने उन पर छोड़ा है कि उन्हें एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है, शायद मेरे अनालेसिस के हिसाब से शायद ये फैसला आमान्दी पार्टी के लिए नुकसान दे हो सकता है, आपको इस बारे में क्या लगता है, हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए, कैमरे परसन आशीष के साथ, नैशनल दस्तक के लिए धारण के रिपोर्ट, धन्य करें